प्यार हो जाता है बाद में इंस्टाग्राम पे प्यार की कहानी आगे बढ़ती है बनारस के एक मंदिर में साधी हो जाता है और अभी जो है लड़की का जिंदगी जो है लड़का नर्क बना दिया है क्योंकि लड़की को एकसेप्ट करने के लिए तेयार नहीं है लड़का जो ए लड़की से ब ला था कि मैं मेकनिकल एंजीनियर हो माबाप को बता दिया हूं उसके बावजूद आपको ने रिती रिवा से साधी नहीं किया लड़की ने बात आगे बढ़ी यह संपर्क हुआ कैसे हुआ तो इंस्टाग्राम से संपर्क हुआ था वो पॉलो किया था और रलो करते नंबर तो हमने नंबर दिया उसके बाद कॉल करते बात उतुत हूं हम लोगा कर दिसमें इसमें प्यार हो गया था और दो आजर तेईस में क्या इस्तिती हो गई है कई कि नहीं रहे हैं अभी मंदीर में साधी भी कर चुका है सब कुछ फोटो अगर अगर मंदीर में साधी आपने क्यों किया आप तो खुद अपराधी हैं आपको जो है उस लड़के पर दबाव डालना चाहिए था और बोलन इस परकार की लड़कियों को जो है हमिचा गलठ लड़के क्यूं मिल जाते हैं हमेसा क्यूं क्यूं क्यों और लटके का आटेच्मेंट कम हो जैसे मुझे अगर किसी से महबबत होगी मुझे अगर किसी को अपना जीवन साथी चुनना होगा तो क्योंकि मेरी मम्मी पापा से मेरी बॉंडिंग अच्छी है तो मैं उनको बताऊंगी कि मुझे लड़का पसंद है मम्मी प्लीज साधी कर दिजिए उ अपनी जिन्दिगी बरबाद करना जितना देर इन्होंने तिन साल प्यार पर खर्च किया उतना देर अपनी सफलता अप्रक्लाकार ड़कारी ईए हमारा अपनी प्रियास कि है तो पमस्टारी को साधी होने वाला था विस तरीक को है थ्यृकाई होने वाला था की साधी सचति है पता चला एक दिन पहले हम तो दोड़े दोड़े हम है अब जा रहा था और बरात जा रहा था और उस समय साधी रुकवा दिया गया जारा सोचिए अब दो परिवार की कहानी नहीं हो गई यह तीन परिवार के इजद का कहानी हो गया एक इनके परिवार का एक लड़के का परिवार का और एक लड़के का जिस लड़की से साधी हो रहा था उसके परिवार का जिंदगी बरबाद करता है उसी लड़के से तो सुचिए कि अब इसका end of result क्या निकलता है लड़का भी तो ठीक है गलती आप जैसे बोल रहे हैं कि लड़का सुसाइट कर लेगा अगर बोलिए मेरे घर वाले कि क्या नहीं रखेंगे हमी सुसाइट कर लेंगे तो कोन इसका इसकी डूसी ओड़के वाली होगा कैलना लड़के वाले तो होंगे ना सीधे धमकी है हम लोगों को हम लोग करें तो करें क्या करें मत लीजिए वह यह कह रही है कि जैसे आप बता रहें कि दबाव बन दबाव बने मैं इनके साइट से नहीं हूं बस क्योंकि एक लड़की है और अकेले आई हूं यह तो मुझे बात क कर रहा था उन नोगों ने बोला कि नहीं कि हर देन थाने में जो आइस परकार का दस केस आरा है आधा केस तो सिरव और सिरव इंस्टागराम का प्यार वाला थाने में आ रहा है पुलिस वाले अलगल परिशान क्या अप्राधी को पकड़े कि लभर को पक्रे वह สुनीं कि भूद ऑनारस गयते हम लोग ने हम पोले कोट में करो दो बूला कि बाद में करेंगे मंदीर में साधी कर ले रहा है उसके बाद बाद में किया उसके फैमली वाले क्या करें यह मुझे खबर तक नहीं हमको 218 को रात में पता चला कि उसका काड आया था या आपके साथ कभी फीजिकल रिलेसंसीप में नहीं गया ताद मुझे नहीं पता था यह मुझे नहीं पता था कोट मैरेज करने से पहले या एविडेंस वाला मैरेज करने से पहले जो है फिजिकल रिलेसंसिप में आप लोगों से मैं बिनती करना चाहता हूं अगर आप लोग चाहती है कि जिन्दगी जो है नर्क ना बने फ्रीज में कभी जाने का नौबत ना है कभी स्रधा जैसी हालत तो इसे के पहले जो है आप लोग या तो गोट मैरेज की या तो मैरेज होता है हो मैरेज की जै कि नहीं सरी नहीं यहिक है और शाधी 7-7 बजे तक बराद एकदम केंथिलो गई लड़का थाने के अंदर डेड़ घंटे के अंदर पुलिस काम के जिस लड़के से ये प्यार करती है जिस लड़के के साथ ये फिजिकल रिलेसंसिप में थी वो लड़का जो है दूसरा साधी कर रहा था और उसका साधी पुलिस वाले ने रुकवा दिया तो उस लड़के के छोटे भाई के साथ वो तीसरी लड़की का साधी हो गया जरसोच ये कितना मतलब की अतलब की सारे परिवार का इज़ट नाशवा कार्ड पे जो है किसी और आपने क्या किया है आपने क्या किया है आज आप अकेली आश्यान रास्ते पर हुआ हैं आपने क्या हैं अगर आपके साथ कुछ गलत करेगा तब क्या होगा इतना सीधत के साथ आप दिन और रात एक करके उसका साधी तोड़वाई जितना सीधत के साथ जो है आप ठाना और उसका घर कर रही है उतना सीधत के साथ पढ़ाई कीजे और पढ़ाई करके जो है बड़ा अधिकारी बनके उसको दंडित कीजे ऐसा होना चाहिए कि नहीं हो अपना जीवन साती चुन सकते हैं इस बात की मैं पक्षदर हूँ बहुत लड़ती हूं इस बात के लिए कि हमें छूट मिलने चाहिए लेकिन एक बात मेरे को कहना है कि आप अपने गार्जियन को सपोर्ट में लेकर ही आपना डिसीजन आगे बढ़ाएं इसमें सविधान की इन ने प्यार किया लड़का इनको धोखा दिया लड़का क्या करता है लड़का हम से बोला कि मैं के निकल इंजिनियर तमिलनाडू से अन्ना इन्वर्सिटी से किये हुए हैं और अब लड़का की कंपनी में कभी आप गई थी कंपनी में क्यों जाओंगी ग्रेटे है में दिली गये अब नाचने वाली लड़कीों तो से भ ter什麼 घरत करना चाहां की आप लोग इंस्टाग्राम पे नाचने नाचने पयार करना सुरू कर देती है लड़कों से कहना चाहता हूं गि अगर आप अगर कि यह तो कूट मेरेज करें या तो पूरे परिवार के सामने मैरेज करें अगर और वो मंदिर महरेज करता है बिना किसी से बता है मस्जिद महरेज करता है बिना किसी से बता है या किसी और धार्मी का स्थल पे जाके महरेज कर लेता है बिना किसी से बता है तो कहीं नहीं तो कहीं यह गलत है और उसका अंजाम यहीं होगा लड़का से पैसा विशा ली है कि वो बोला था कि हम क्रिप्टो करेंसी चलाते हैं उसमें डबल होता है पैसा बीटकोइन वगरा कुछ है तो सेयर मार्केट भी है तो वही मांगा था तो हम लेकि ठीक है लेलो लेकिन एक साल तक 2020 में 2021 में दिये थे और देर साल हो गया भी तक दिया नहीं है वो पैसा हमको देखिए मैं बस आपसे यही कहूंगी कि प्रतिभा की कहानी देखने और समझने के बाद कि आप लोग अपने गार्जेन को सपोर्ट में लेकर ही आगे बढ़िये भाई बिना गार्जेन के ना आप लोग बिना ना के बिना पतवार के ना हो है वैसा अब यह ना इधर की रह होता है तो जिमदार कॉन ये सोचने की बात है कि इस परकार के घटना में आपका परिवार आपके साथ खड़ा होता है ना कोई रिष्टनार को बताया नहीं होना चाहिए इनके जैसा नहीं होना चाहिए मुझे उससे साधी करना है और रहना भी है उसके साथ में ही उसके पारेंस भी हमको बोले हैं आपको वीडियो बेजे हैं अगर वो नहीं रखेगा तब क्या किजेगा क्यों नहीं रखेगा तो क्या किजेगा तो क्या करेंगे तो लड़ेंगे और क्या करेंगे क्योंकि घरव और देखने के बाद भी नहीं सुधारते हैं सुधरा कीज़े पिलेज भी नती है वरना जो है लड़कियों आप लोगों करें